Hello friends, welcome to my channel. और आज मैं लाई हूँ आपके लिए Bakery style वाली रेसिपी घर पर ही बनाने की स्टाइल में। तो देखिए मैंने इसे बिना ओवन के बनाया है, बहुत ही ज़बरदस्त कढ़ाई में बनाया है दोस्तों। ये croissant ki recipe बहुत ही ज़बरदस्त ये bread roll बनकर तैयार होता है। तो चलिए बनाते हैं, मैं बताती हूँ आपको कैसे इसे बनाते हैं। बहुत ही अच्छा ये बनकर तैयार होता है दोस्तों। तो चलिए तैयारी कर लेते हैं। तो सबसे पहले हम एक बाउल लेते हैं और मैंने इसमें एक कप जो है दूध गरम हल्का सा इसको कर लिया था, नीम गरम है ये। तो बस इतना ही गरम हमें हल्का सा करना है और इसे हम दूध को ऐड करेंगे बाउल में। और इसमें मैं डाल रही हूँ आधा चम्मच से भी थोड़ा सा कम नमक टेस्ट के लिए और दो चम्मच के करीब चीनी मैं डाल रही हूँ। तो देखिए दोस्तों, ये टेस्ट को मैनेज करने के लिए हम इसमें चीनी और नमक दोनों को ऐड करेंगे। और ये है इंस्टेंट ईस्ट ईस्ट। तो देखिए दोस्तों, ईस्ट दो चम्मच मैं डाल रही हूँ। आपको अगर जो है ईस्ट बहुत ही आसानी से किसी ग्रॉसरी की शॉप पे मिल जाएगा, आप इसे ले सकते हैं। और देखिए दो चम्मच ईस्ट मैंने डाल कर मैं इसे बहुत ही अच्छे से चलाऊँगी दोस्तों। और इसे अच्छे से मिक्स करके हमें इसे पाँच मिनट के लिए रख देना है। ईस्ट जब तक कि हमारा एक्टिवेट हो रहा है तब तक हम एक बाउल छोटा सा लेंगे और उसमें मैंने एक चम्मच के करीब तेल डाला है खाने वाला। तो बस इसमें हम मैदा डाल देंगे दो तीन चम्मच और इसका हमें अच्छे से एक घोल तैयार करना है जो हम इसके बीच बीच में लगाएंगे परतों में, ताकि हमारी बहुत ही अच्छे परतें बने। तो देखिए मेरा बहुत ही अच्छा घोल तैयार हो गया है और इसे हम किनारे रख देते हैं और आते हैं ईस्ट की तरफ। तो देखिए हमारा घोल ये वाला भी बहुत ही अच्छे से तैयार हो गया है, दूध और ईस्ट जो है एक्टिवेट हो गया है दूध में। और अब हम इसमें दो कप के करीब मैदा डालेंगे। तो मैदे को अच्छे से छान लेना है पहले छन्नी की सहायता से, फिर हम इसमें ऐड करेंगे ताकि उसमें कोई जो है कोई लम्स ना रहे। बहुत ही अच्छे से हम इसे मिक्स करेंगे हाथों से और या फिर चम्मच से। और क्योंकि हमें इसे अच्छा सा डो बनाना है तो आप इस तरह से हाथों से इसे अच्छे से मिक्स कर लें। और जो है अच्छे से जब ये मिक्स हो जाए तो इसे हम रेस्ट करने के लिए छोड़ देंगे दोस्तों। तो बस इसे डो हमारा बहुत ही अच्छे से नरम डो बनाना है, तो इसमें ज़्यादा हमें मेहनत अभी नहीं करने की ज़रूरत है। बस ये अच्छे से मिक्स हो जाए तो हम इसे अच्छे से एक बाउल में निकाल लेंगे और रख लेंगे और एक घंटे का रेस्ट दे देंगे इसे। तो ये आटा हमारा देखिए बहुत ही अच्छे से फूल गया है दोस्तों, ईस्ट एक्टिवेट हो चुकी है इस मैदे में बहुत ही अच्छे से। तो अब हम इसमें थोड़ा सा हमें मेहनत करनी होगी और इसमें तेल हल्का सा डाल डाल के हमें इसे अच्छे से गूँथ लेना है। एकदम नरम और नीट एंड क्लीन डो हमें बनाकर तैयार करना है। तो बहुत ही आसानी से ये बन जाता है दोस्तों। बहुत ज़्यादा हमें इसमें जो है तेल नहीं ऐड करेंगे ज़्यादा, थोड़ा थोड़ा चम्मच डाल डाल के हम इसे ऐड करेंगे और इसका डो जो है हमें बहुत हार्ड नहीं बनाना है, नरम डो बनाना है दोस्तों, क्योंकि हम इसे बेलेंगे और हमें ज़्यादा बड़ा बेलना है। तो इस हिसाब से आप डो करिएगा कि ज़्यादा आपको मेहनत ना लगे बहुत ज़्यादा। तो इस तरह से हम इसे अच्छे से बेल जो है डो इसका तैयार कर लेंगे और इसका एक रोल बनाएंगे, क्योंकि हमें इसकी लोइयाँ काटनी है। तो लोई का मेजरमेंट आप अपने हिसाब से पहले अंदाज़ा इसका लगा लेंगे दोस्तों कि कितना हमें इस तरह की लोई रखेंगे, एक बराबर हो। अगर एक बराबर नहीं हो रही है तो आप इसे थोड़ा सा कम ज़्यादा करके आप इसे बना सकते हैं। तो देखिए मेरी लोई हल्की सी एक बराबर नहीं हो रही थी तो मैं इसे थोड़ा सा और ज़्यादा करके ऐड काट रही हूँ। तो इस तरह से मेरी लोइयाँ एक बराबर हो गई हैं। तो बस इस तरह से हम इसकी सारी लोइयाँ बना लेंगे दोस्तों और लोइयाँ बना करके हम इसे रख लेंगे। सारे जितने हमने लोई के पार्ट्स निकाले थे, तो बस अब इस स्टेज पर हम इस जो है लोई को फ्लैट करेंगे और हम इसे बेल लेंगे। जितना हो सके आप इसे बड़ा बेलें और फ़िलहाल जितनी बड़ी लोई रहेगी उतना ही बड़ा इसे हम बेल सकते हैं। तो देखिए मैंने इतना बड़ा बेला है और सारे को हम इस तरह से बेल कर किनारे रख लेंगे। तो एक दूसरे पर हम इसे रखना है, तो हमें जो हमने घोल तैयार किया है तो उसको लगाएंगे हम। और अब मैंने दो मेरी रोटियां बेल ली हैं मैंने। तो बस इस तरह से अब हम इसको इस पे घोल स्प्रेड कर लेंगे, सारे लगा लेंगे हाथों से या फिर आप ब्रश की सहायता से भी लगा सकते हैं दोस्तों। जिस तरह आपको आसानी पड़े उस तरह से आप लगाएं, आपके ऊपर है। तो बस इस तरह हम अच्छे से इस पे घोल लगा लेंगे और जो हमने फर्स्ट वाली जो हमने बेल कर रखी है रोटी तो उसको इसके ऊपर हम डाल देंगे। हल्का सा हम इस पे जो है मैदा भी स्प्रेड कर सकते हैं। तो दोस्तों हम इस तरह से करने से जो है बहुत ही अच्छे परतें निकल कर आती हैं, बहुत ही अच्छा ये बनकर तैयार होता है। Bakery style में हम इसे बना रहे हैं तो घर पे ही हम इसे आसानी से बना सकते हैं। तो आप देख सकते हैं आप दोस्तों मैंने दूसरी वाली रोटी को भी इसके ऊपर रख दिया है और इस तरह से हम सारी लोइयों को बेल बेल कर एक दूसरे पर इस तरह से रख लेंगे। तो बना लेते हैं, सारी लोइयों की रोटियां बना लेते हैं। तो देखिए मैंने सारी लोइयां से रोटियां बेल ली हैं और एक दूसरे पर मैंने घी का जो हमने तेल का जो हमने बनाया था मिक्सचर, तो उसमें हम लोग उसको लगा लगा कर हमने बेला है और बेल करके एक दूसरे पर रख दिया है। इससे हमारी परतें बहुत ही अच्छी बनेंगी। तो अब देखिए सारी जितनी हमारी बन गई है उसको भी हम और अच्छे से थोड़ा सा और बेल लेंगे, क्योंकि अभी ये थोड़ा मोटा है तो हम इसे भी अच्छे से बेल लेंगे अलट पलट करके, ताकि थोड़ा सा ये और पतली हो जाए और ये और बड़ी हो जाए। तो देखिए मेरी बड़ी हो गई है, पतली भी हो गई है।
इस तरह से आप जितना बड़ा चाहें बेल सकते हैं दोस्तों। और अब बेलने के बाद हम इसे कट करेंगे। तो देखिए पहले बीच से पूरी एक लाइन बनाएँगे और इस तरह से हम फिर एक बार और कट करेंगे। आप देख सकते हैं कैसे मैं कट कर रही हूँ। तो इस तरह से आप इसे कट कर लीजिए लेंगे और बराबर बराबर भागों में इसे हम काटेंगे और बहुत ही आसानी से ये बनकर तैयार हो जाता है दोस्तों। इसे बेलने में ही थोड़ा सा टाइम लगता है, बाकी जो है ये बनने में टाइम नहीं लगता है। और आप इसे बनाएँगे तो आपको बहुत खुशी होगी दोस्तों, क्योंकि हम इसे Bakery style में बना रहे हैं। अगर आप देखिए अब यहाँ बीच से कट कर लेंगे और अगर आपके पास चॉकलेट हो या फिर चीज़ हो तो आप इसके बीच में यहाँ रख सकते हैं। मैंने इसमें कुछ भी ऐड नहीं किया है। ये चाय के साथ स्नैक्स बहुत ही अच्छा तैयार होता है बनके। तो आप देख सकते हैं मैं किस तरह फोल्ड कर रही हूँ। तो इस तरह आप इसे फोल्ड कर लीजिएगा सारों को। यहाँ से हम बीच के एजेस काटेंगे और इस तरह से हम इस सारों को जो है फोल्ड कर लेंगे। तो आप देख सकते हैं इस तरह से बहुत ही आराम से ये कट होता है और बहुत ही आराम से फोल्ड हो जाता है। तो बस इस तरह से हम सारे को फोल्ड कर लेंगे, आप देख सकते हैं। तो बस अब हम एक प्लेट लेंगे फ्लैट और उसमें हम हल्का सा तेल लगाएँगे या फिर घी लगा लेंगे या फिर मक्खन, आपकी मर्ज़ी है, आप जो भी लगाना चाहें। तो इन सबको मैं इसमें रख दूँगी। मैं सारों को इस तरह बेक नहीं करूँगी दोस्तों, मैं थोड़े थोड़े ही जो है कुछ कुछ पीस, क्योंकि ये फूलेगा भी, तो हम इस तरह से अभी मैं सिर्फ इसमें अंडे की जर्दी लगाने के लिए इसमें मैंने सारे को रख लिया है। अभी मैं इसको अलग कर लूँगी, जितना हमें बेक करना है बस उतना ही हम इसमें लगाएंगे। तो देखिए अंडे की जर्दी लगाने से बहुत ही अच्छा कलर आ जाता है दोस्तों। तो बस अब हमारी कढ़ाई प्री हीट हो गई है। कढ़ाई में मैंने स्टैंड रख दिया है और छः पीस मैंने इसमें रखे हैं दोस्तों। मैं दो बार में इसे बनाऊंगी। बहुत ही ज़बरदस्त और डिलीशियस ये बनकर तैयार होता है दोस्तों। तो बस इस तरह से आप इसे ढक देंगे। तो देखिए दोस्तों मेरा कैमरा थोड़ी देर के लिए बंद हो गया था, मैंने आपको दिखा नहीं पाई हूँ कि मैंने इस पर तिल, सफ़ेद वाली तिल भी मैंने इसमें स्प्रिंकल की है। तो बस आप देख सकते हैं कितना अच्छा कलर आया है। तीस मिनट के बाद मैंने इसे खोला है और बहुत ही ज़बरदस्त कलर आ गया, बहुत ही अच्छे से ये बेक हो गया है। तो बस अब इसे थोड़ा देर के लिए ठंडा होने के लिए रख देंगे और हम इसे निकाल लेंगे। बहुत ही ज़बरदस्त ये बनकर तैयार हुई है। तो अगले बैच को भी हम इसी तरह बनाएंगे दोस्तों। बिल्कुल स्लो मीडियम जो है रहेगा लो और उस पर हम बनाएंगे। तो देखिए मेरे सारे बनकर तैयार हो गए हैं, बहुत ही ज़बरदस्त बनकर तैयार हुए हैं। आप ज़रूर इस तरह बनाइएगा। मैं आपको तोड़ कर दिखा रही हूँ कितना अच्छा अंदर तक ये पूरा पक गया है। बहुत ही ज़बरदस्त, बहुत ही सॉफ्ट, बहुत ही अच्छा बनकर तैयार हुआ, बहुत ही क्रीमी। बनाएं, खाएं, इसका मज़ा लें और कमेंट में ज़रूर बताएं कि आपको कैसी लगी। मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक अपना ख्याल रखिएगा। Bye bye.